हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel ease my investment में। फ्रेंड्स, HOUSING FINANCE COMPANIES में कुछ ही ऐसी कंपनीज हैं जिन्होंने अच्छे रिटर्न्स इन्वेस्टर को दिए हैं, जिसमें बजाज ट्विंस का नाम आता है, एचडीएफसी का नाम आता है, आवास फाइनेंशियल ने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स इन्वेस्टर को दिए हैं। पर काफ़ी बड़े नाम ऐसे हैं जो अपने हाई से 80-85% से ज़्यादा करेक्ट हो चुके हैं और वहाँ पर काफ़ी इन्वेस्टर्स जो हैं हायर रेट पर फंसे भी हुए हैं और वो सब कंपनीज भी अच्छी पेरेंटेज वाली हैं। आज की इस वीडियो में हम ऐसे ही कुछ HOUSING FINANCE COMPANIES के बारे में बात कर रहे हैं। चार कंपनीज के बारे में हम बात करने वाले हैं, IBull financing, PNB HOUSING FINANCE, HUDCO और LIC HOUSING FINANCE, जिनकी पेरेंटेज बहुत स्ट्रॉन्ग है, बिजनेस रिवाइव कर रहा है पर स्टिल वो अपने हाई से बहुत ज़्यादा करेक्टेड है। तो यहाँ पर क्या कोई खरीदारी का मौका बन रहा है, और अगर हाँ तो इन सब में से किसके वैल्यूएशन सबसे, अ, जो है रीजनेबल है और कहाँ ग्रोथ प्रोस्पेक्टिव्स बन रहे हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं HUDCO की। फ्रेंड्स, इस कंपनी का लगभग ढाई तीन साल पहले आईपीओ आया था। आईपीओ के बाद से बहुत ज़बरदस्त जो है स्टॉक में मूव देखने को मिला था। आईपीओ का भी रिस्पांस बहुत अच्छा मिला था, पर उसके बाद से स्टॉक में एक कंसोलिडेशन CORRECTION का ऐसा फेज देखने को मिला कि स्टॉक करेक्ट तो हुए ही जा रहा है और एक काफ़ी टाइम से एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। ये जो कंपनी है पीएसयू कंपनी है, पीएसयू जैसा ही इसका बिहेवियर है। ये जो कंपनी है फ्रेंड्स, HOUSING अर्बन डेवलपमेंट जो एक्टिविटीज़ हैं, अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट हैं, HOUSING, HOUSING प्रोजेक्ट्स हैं अर्बन, उनको जो है ये जो है कंपनी फाइनेंस करती है। कंपनी का जो, अ, मेन बिजनेस है वो social HOUSING and urban infrastructure project को फाइनेंस करने का है। ये स्टॉक एनबीएफसी स्पेस में सबसे सस्ते स्टॉक्स में से आप इसको बोल सकते हो। नब्बे रुपये का हाई इसने इमीडिएटली आईपीओ के टाइम बनाया था, आईपीओ की लिस्टिंग के बाद में वहाँ से करेक्ट होके वन थर्ड चौंतीस रुपये के आसपास रह चुका है। वैल्यूएशन वाइज जो है सिर्फ अपने बुक वैल्यू के आधे पर ट्रेड कर रहा है। ग्रॉस एनपीए दिसंबर क्वार्टर की बात हो रही है पाँच परसेंट के आसपास, नेट एनपीए एक सवा परसेंट के आसपास है। रिजल्ट्स में कोई, मैं ये नहीं बोलूँगा बहुत डिसअपॉइंटिंग थे, हालाँकि दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट्स तो अच्छे नहीं आए थे, बट फिर भी कोई ग्रोथ यहाँ इस तरह की देखने को नहीं मिली जिसके लिए मार्केट में कोई एक्साइटमेंट हो। इसका यही रीज़न है कि इस स्टॉक की एक डी रेटिंग हुई है और किसी भी लेवल पर यहाँ पर जो है खरीदारी नहीं आई है फ्रेंड्स। पर अनडाउटेडली जिन वैल्यूएशंस पे ट्रे-, स्टॉक ट्रेड कर रहा है वो बहुत अट्रैक्टिव है। PNB HOUSING FINANCE, ये भी आईपीओ के बाद में स्टॉक बहुत ज़बरदस्त चला, सत्रह सौ सोलह सौ पचास रुपये का हाई इसने बनाया। रिसेंट में अभी छः महीने पहले जब न्यूज़ आई थी कि इसके प्रमोटर चेंज होने वाले हैं, पी फंड्स के जो है हाथ में ये कंपनी जाने वाली है और यहाँ पर जो है बड़े नाम निकल कर आए थे जिन्होंने इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट की बात की थी। हालांकि सेबी ने उस डील पर रोक लगा दी थी। ये स्टॉक उस टाइम आठ सौ, साढ़े आठ सौ, नौ सौ रुपये तक गया था, करेक्ट होकर फिर चार सौ रुपये तक आ चुका है। वैल्यूएशन वाइज फ्रेंड्स PNB इसकी पेरेंटेज है, कंपनी बहुत बढ़िया है, बुक वैल्यू के नीचे ट्रेड कर रहा है लगभग पॉइंट सेवन फाइव परसेंट के सेवन गुना के आसपास। ग्रॉस एनपीए साढ़े सात आठ परसेंट, नेट एनपीए साढ़े चार पाँच परसेंट। एनपीएस बड़े हैं HOUSING FINANCE COMPANIES के कोविड के बाद भी। बुक्स पर स्ट्रेस है अनडाउटेडली, पर वैल्यूएशंस यहाँ काफ़ी अट्रैक्टिव हैं और इस स्टॉक में एक डीप वैल्यू है। वो स्ट्रीट को तब भी समझ में आई थी जब यहाँ पर ये स्टॉक पी फंड्स के हाथ में जा रहा था और एक रेटिंग देखने को मिली थी। हालांकि वो डील कैंसिल हुई तो स्टॉक में फिर से CORRECTION आई है। तीसरा stock INDIA BULLS HOUSING FINANCE, much जो है बहुत ही लोग इसमें फंसे हुए हैं, बहुत ही स्ट्रीट का फेवरेट रहा है किसी टाइम पे, CORRECTION आई, rakesh jhunjhunwala जैसे बड़े लोग इन्वेस्टेड हैं, उसके बाद भी ये स्टॉक चलता नहीं है। कल न्यूज़ आई थी कि समीर गहलोत साहब ने जो है फाइनली रिज़ाइन कर दिया है। अब तो ये कंफर्म हो चुका है कि आने वाले टाइम में इस कंपनी का जो मैनेजमेंट है वो पी फंड्स के हाथ में जाने वाला है। फिलहाल ब्लैक स्टोन सबसे बड़ा इन्वेस्टर है इसके अंदर, प्रोफेशनली मैनेज जो है पी फंड्स इसको चलाएंगे, वहाँ पे कॉस्ट ऑफ फंडिंग भी घटेगी और ग्रोथ भी देखने को मिलेगी। एनपीए भी जो है अंडर कंट्रोल है, काफ़ी क्लीनिंग बुक्स की हुई थी जब कुछ फ्रॉड्स डिटेक्ट हुए थे, डाइवर्जन ऑफ मनी डिटेक्ट हुआ था कंपनी में। तेरह सौ सतहत्तर रुपये का हाई है, वहाँ से eighty eighty five percent correct हो चुका है। वैल्यूएशंस बहुत सस्ते हैं, कंपनी के रिजल्ट्स भी इनलाइन आ रहे हैं, मैनेजमेंट चेंज की न्यूज़ है, उसके बाद भी स्टॉक चलता नहीं है। चौथा LIC HOUSING FINANCE street का फेवरेट स्टॉक रहा है फ्रेंड्स। 2008 की जब मंदी आई थी तो ये और हीरो मोटोकॉर्प दो ऐसे शेयर थे जिन्होंने उस मंदी में पार्टिसिपेट नहीं किया था और उस पर्टिकुलर इतने बुरे टाइम में भी पॉजिटिव रिटर्न दिए थे। तो आप समझ लीजिए क्या क्वालिटी से स्टॉक की है। अपने ऑल टाइम हाई से ये भी आधा हो चुका है। वैल्यूएशन वाइज देखें तो अगर, अ, price to book value, book value के नीचे ट्रेड कर रहा है। ग्रॉस एनपीए पाँच परसेंट, नेट एनपीए तीन परसेंट, ग्रोथ भी यहाँ अच्छी खासी देखने को मिली है। पेरेंटेज बहुत बढ़िया है, कंपनी बहुत अच्छी है, पैन इंडिया प्रेजेंस है और जिस कैटेगरी को, जिस कस्टमर बेस को ये कैटर करती है कंपनी, वहाँ पर रिपेमेंट बहुत बढ़िया है। गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के काफ़ी, अ, प्रोजे-, अ, जो है हाउसिंग, अ, लोन इन्होंने दे रखे हैं, पर इस स्टॉक में भी उस तरह के ग्रोथ मोमेंटम देखने को नहीं मिले हैं। तो बात आती है फ्रेंड्स, क्या कोई इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी है? पर्टिकुलरली चार स्टॉक जो हमने आज डिस्कस करे हैं, इसमें से PNB HOUSING FINANCE और IBULL HOUSING FINANCE मैंने अपने चैनल पे पहले भी डिस्कस करे हैं। हाँ, HUDCO और LIC शायद हम पहली बार डिस्कस कर रहे हैं। फ्रेंड्स मेरा पर्सनली मानना है कि PNB HOUSING FINANCE का स्टॉक मेरे को बहुत अट्रैक्टिव लगता है इन लेवल पर।
यहाँ पर इस कंपनी में अपॉर्चुनिटीज़ बन रही हैं। आदित्य पुरी साहब जैसे बड़े जो है वेटरन इन्वेस्टर जो है इस स्टॉक में इन्वेस्ट करने वाले थे जब ब्लैक स्टोन के साथ डील होने जा रही थी। हालांकि वो डील हुई नहीं, पर उनका इंटरेस्ट दिखाता है कि स्टॉक में कितनी वैल्यू है। आईबुल फाइनेंस एक दूसरा ऐसा शेयर है जहां पर पीई फंड्स के हाथ में जब मैनेजमेंट जाएगा तो कॉस्ट ऑफ फंडिंग घटेगी, वो स्टॉक भी री रेटिंग वहां देखने को मिल सकती है। वहां भी rakesh jhunjhunwala जैसे बड़े इन्वेस्टर इन्वेस्टेड हैं, ब्लैक स्टोन जैसे बड़े जो है वहां पर इन्वेस्टर इन्वेस्टेड हैं, वो भी जो है कंपनी बहुत मेरे को बढ़िया लगती है, ग्रोथ पोटेंशियल लगता है। अगर चारों में बात करूं तो PNB housing finance, India bull housing finance बहुत बढ़िया लगते हैं। HUDCO सबसे सस्ता है पर ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स बने हुए हैं। पीएसयू स्टॉक नॉर्मली मेरे को थोड़ा कम समझ में आते हैं और मेरा कन्विक्शन कभी भी किसी भी लेवल पर उन स्टॉक्स को लेके बना नहीं है, क्योंकि अगर मैंने कहीं पर जो है कन्विक्शन बनाया भी है तो वो गलत साबित हुआ है। स्ट्रीट पीएसयू स्टॉक को जो है कभी भी वैल्यूएशन नहीं देती है, तो वहाँ पे मेरा कन्विक्शन नहीं है। LIC HOUSING FINANCE जो है ऑल्दो वो भी बहुत बढ़िया लगता है, जिस तरह का स्टॉक है इन लेवल्स पर आके बहुत अट्रैक्टिव हो गया है, पर अगर जो है प्रायोरिटाइज किया जाए तो PNB HOUSING FINANCE, उसके बाद INDIA BULL HOUSING FINANCE, इन चारों में ओवर करेक्टेड स्टॉक में जो है रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के हिसाब से अब बहुत अट्रैक्टिव लगते हैं। फ्रेंड्स, स्ट्रीट में जो है काफ़ी हाई वैल्यूड स्टॉक हैं, इतने CORRECTION के बाद भी वैल्यूएशंस बहुत महंगे हैं। ऐसे में वो स्टॉक्स जिनके वैल्यूएशंस बहुत सस्ते हैं और ग्रोथ पोटेंशियल इंटैक्ट है, वहाँ पर एक पॉसिबल री रेटिंग देखने को मिल सकती है। इन दोनों कंपनीज में अगर कोई बड़ा डेवलपमेंट होता है तो एक बड़ी री रेटिंग देखने को मिलेगी। PNB HOUSING FINANCE में तो आप ऑलरेडी देख भी चुके हैं किस तरह की री रेटिंग वहाँ पर देखने को मिली थी और सर्किट टू सर्किट मूवमेंट दिखाया था जब न्यूज़ ब्रेक ब्रेक हुई थी कि आदित्य पुरी साहब वहाँ इन्वेस्ट करने वाले हैं। तो INDIA BULL HOUSING FINANCE में भी इस तरह की कुछ कुछ न्यूज़ एक्सपेक्ट एक्सपेक्ट की जा रही है। हालांकि HOUSING FINANCE COMPANIES जो है basically one of the riskiest investment company मानी जाती है, वहाँ हाई रिस्क होता है क्योंकि किसी भी तरह का कोई जो है अननोइंगली फ्रॉड या इस तरह की चीज़ें निकल के आती है। तो हमने देखा है I L and F S, D H F L जैसे क्लासिक एग्जाम्पल हमारे पास है। और ज़्यादा हम दूर क्यों जाएं, खुद INDIA BULL HOUSING FINANCE ही एक one of the biggest wealth destroyer है मार्केट का। इसके अलावा बैंकिंग स्पेस में भी आपने देखा है आरबीएल बैंक, येस बैंक, क्योंकि यहाँ पर जो डैमेज होता है उसको रिपेयर करना बहुत मुश्किल है जब बड़े कोई फ्रॉड्स या एनपीएस के इशू सामने आते हैं। HOUSING FINANCE और बैंकिंग सेक्टर में आपको बहुत ही ज़्यादा जो है पर्टिकुलर होना पड़ता है फाइनेंशियल्स के साथ में, बैलेंस शीट्स के साथ में, क्योंकि यहाँ पर जो डैमेज है उसको रिपेयर करना बहुत मुश्किल है। आपने देखा है कि येस बैंक हो गया, उसके बाद में आरबीएल बैंक हो गया, इवन PNB को भी मैं उसी कैटेगरी में गिनता हूँ, लगातार कोई ना कोई फ्रॉड, जिस तरह की वेल्थ यहाँ डिस्ट्रॉय हुई है, खुद INDIA BULL HOUSING FINANCE हो गया, वहाँ पर इन्वेस्टर को वो रिकवरी देखने को नहीं मिली और ज़्यादातर लोग ऊपर के लेवल पर ट्रैप हैं। तो फ्रेंड्स, अगर किसी को इस तरह के स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना है, ओवर करेक्टेड स्टॉक में थोड़ा हाई रिस्क एपेटाइट रखते हैं, तो दोनों में अच्छी अपॉर्चुनिटीज PNB HOUSING FINANCE और INDIA BULL HOUSING FINANCE में इन लेवल्स पर बन रही है। फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आपके अपने YouTube channel ease my investment को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.